हेलो फ्रेंड्स, आज अपने एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, वो है कोई फ्लूइड इन्फ्यूजन का। कोई भी आपको कंसल्टेंट आपको कह दे कि भाई इसको एक घंटे में इतने एम एल फ्लूइड चढ़ाना है या ट्वेंटी फोर आवर में इसको तीन लीटर फ्लूइड देना है, तो आप कैसे दोगे? माइक्रो ड्रिप सेट से दोगे, macro drip set से दोगे तो कितने ड्रॉप्स पर मिनट चलेगा? ये बहुत ही कंफ्यूजिंग रहता है सभी के अंदर, चाहे आप पीजी रेजिडेंट हो या कंसल्टेंट, आपको कोई भी डायरेक्शंस देंगे लेकिन वो ड्रॉप्स पर मिनट नहीं बताते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि कितने ड्रॉप्स पर मिनट चलेगा। तो इसी के बारे में आज अपन डिस्कस करेंगे शॉर्ट में। ट्रिक है, कोई स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स में इनका मेंशन नहीं है, तो सब आपके जैसे जैसे क्लिनिकल प्रैक्टिस होती है तो आप ये ट्रिक्स डेवलप कर लेते हो, उस ट्रिक्स के अनुसार आप ये फ्लूइड चलाते हो। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर गौरव जोशी है, मैं एक anaesthesia कंसल्टेंट हूँ और मैं डेली शॉर्ट्स वीडियो डालता हूँ क्लिनिकल केस रिलेटेड, और इस तरह के छोटे वीडियोस भी बनाता हूँ जैसे कि क्लिनिकली रिलेवेंट हो टॉपिक्स, चाहे वो एनेस्थेटिक हो या medicine का हो या कोई M M B B S U G R P G graduate हो, उससे रिलेटेड मैं टॉपिक्स बनाता हूँ। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, फ्लूइड इन्फ्यूजन। फ्लूइड इन्फ्यूजन में आप क्या दो चीज़ ध्यान रख लो, एक तो रूल ऑफ टेन और एक रूल ऑफ फोर। बस इस चीज़ का ध्यान रख लो, रूल ऑफ टेन और रूल ऑफ फोर। आप कोई भी जैसे आईवी सेट है, अपने एक अपने एक जनरल कंडीशन मानते हैं कि अपना आईवी सेट है, उसमें फिफ्टीन ड्रॉप्स पर आ, होती है पर एम एल, एक एम एल में फिफ्टीन ड्रॉप्स जाएगी। वैसे हर एक कंपनी का अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं, तो मोर और लेस फिफ्टीन ड्रॉप्स अपने मान के चलेंगे, इससे अपने कैलकुलेशन में भी आसानी रहेगी। वन एम एल यानी फिफ्टीन ड्रॉप्स, ये अपने वैसे आईवी सेट के पीछे भी लिखा रहता है। तो अब बात करते हैं अपने के fluid infusion in twenty four hour, मतलब आपको किसी ने कह दिया है कि आपको चौबीस घंटे में इसको तीन लीटर फ्लूइड देना, तो वो कैसे कैलकुलेट करेगी? तो इसके लिए आपको रूल ऑफ टेन फॉलो करना है। मान लो जैसे कैसे होगा रूल ऑफ क्या है, infusion of fluids in litre per twenty four hour, ठीक है, into ten, it gives the drops per minute. जैसे तीन लीटर आपको चौबीस घंटे में चढ़ाना है तो simple three into ten, thirty drops per minute, है ना, सिंपल, बस इतना ही है, three into ten, thirty drops per minute. फिर एक और एग्जांपल ले लो, one point five litre per twenty four hour, मतलब किसी ने डेढ़ लीटर पूरे इसके दिन में चढ़ाना, मतलब फ्लूइड रिस्ट्रिक्टेड है तभी ट्वेंटी फोर आवर में डेढ़ लीटर चल रहा है। अब कैसे कैलकुलेट करोगे, फिफ्टीन ड्रॉप्स पर मिनट, कैसा आया, वन पॉइंट फाइव इंटू टेन, इस तरह से अपना ये कैलकुलेट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, ट्वेंटी फोर आवर का फॉर्मूला इंटू टेन मल्टीप्लाई करना, जितना वो बोलेंगे उतने लीटर में इंटू आप कर देना। अब अपने बात करेंगे कि fluid infusion in one hour, कोई आपको एक घंटे में कोई फ्लूइड का बोल दे कि कितने ड्रॉप्स पर मिनट चलाएंगे तो अपन कैसे कैलकुलेट करेंगे। पहले अपनों ने ट्वेंटी फोर आवर में क्या करना है, rule of ten multiply by ten करो, जितने लीटर फ्लूइड है, पाँच लीटर बोला है तो फाइव इंटू टेन कर दो, उतने ड्रॉप्स पर मिनट आपको चलाना है पूरे, फिर पर मिनट के हिसाब से चलेगा। रूल ऑफ फोर में क्या रहेगा, volume in M L per hour divided four by four, ये आ जाएगा, it gives the drops per minute. जैसे कि आपको दो सौ एम एल चलाना है एक घंटे में, कोई आपके कंसल्टेंट ने कह दिया दो सौ एम एल चला दो एक घंटे में, तो 200 डिवाइडेड बाई फोर क्या आएगा, 50 drops per minute. 60 M L per hour चलाना है तो इसका मतलब कैसे कैलकुलेट करोगे 60 M L per hour, 60 divide four, it's very easy, 15 drops per minute आपका ये चल जाएगा। तो रूल ऑफ फोर और rule of ten, rule of ten it is a multiply by ten for it gives the calculation for 24 hour, और rule of four divide it gives the drops calculation for the one hour, divide करना इसको आ जाएगा। अब अपने एक और होता है एंटिटी, जैसे क्या होता है माइक्रो ड्रिप सेट, वो रूटीन ड्रिप सेट था। ये अपना कैलकुलेशन क्या कहती है कि एक एम एल में सिक्सटी ड्रॉप्स होता है, तो एक एम एल में सिक्सटी ड्रॉप्स होता है, तो माइक्रो ड्रिप सेट से तो बहुत ही सिंपल है, आपको बोल देंगे कि sixty fifty M L per hour चलाना है, तो बस जो जितने एम एल बोले उतने ड्रॉप चलेगा। बोल दिया थर्टी एम एल पर आवर चलाना है तो जितना बोला है उतने माइक्रो ड्रिप सेट में पर मिनट में चला लो। Forty five M L per hour है तो forty five M L per hour, forty five micro drops per minute ऐसे चलाना है अपने को। ड्रिप सेट का क्या है कि कैलकुलेशन आवर के हिसाब से ये अपने करते हैं ये, तो ये क्योंकि जनरली ये अपने Vasopressor या आइनोट्रॉप चलता है उसमें माइक्रो ड्रिप सेट होता है, इसमें ट्वेंटी फोर आवर का कैलकुलेशन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और डिफिकल्ट भी रहता है, मोस्टली अपने macro drip set से चलाते हैं। तो आपको ये समझ में आ गया। अब लेकिन कोई परफेक्शनिस्ट होता है कि नहीं मुझे तो परफेक्ट फार्मूला ही देखना है कि किस फॉर्मूले से हमने कैलकुलेट करेंगे, तो उन भाई साहब के लिए ये फॉर्मूला है कि volume in M L divided by duration of infusion in hours into ten into four, sorry, is gives the drops rate per minute. क्या है फॉर्मूला, क्या है एक जो फॉर्मूला है वॉल्यूम इन एम एल, मतलब आपको एक आ, कितने चलाना है ना, और वो ड्यूरेशन ऑफ इन्फ्यूजन आवर्स, आपको आवर्स यहाँ पर वैल्यू वैल्यू पुट करनी है और उसको फोर से मल्टीप्लाई करना है, तो ये आ जाएगा। तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, अब कैसे वॉल्यूम इन आवर आप एग्जांपल आप देख लोगे, चलो मैं एग्जांपल इसका नहीं बताऊंगा, अपना आप कैलकुलेट करना, नहीं तो आप तो मेरे हिसाब से तो rule of ten, rule of four और माइक्रो ड्रिप सेट तो और ही सिंपल है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Please like, share and subscribe. Thank you.